हाय एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत आपका। आज जैसा कि पता होगा CET Policy का केस था सुप्रीम कोर्ट के अंदर, तो आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं कि कोर्ट जो कोर्ट रूम था उसके अंदर क्या कुछ हुआ, तो सारी डिटेल मिल जाएगी। वीडियो को स्किप मत करना, बीच में अगर आप शॉर्टकट में देखना चाहें तो वो मत देखना, पॉइंट रह जाएंगे जो कुछ मैं बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। जैसे कि देखिएगा ये ऑफिशियल वेबसाइट मैंने खोल रखी है सुप्रीम कोर्ट की, और यहाँ पर ये केसेस अपडेट हो गई है। यहाँ पर देखिएगा ये केसेस थे, दो केसेस थे। पहला केस था आपका CET Policy को चैलेंज किया गया था, दूसरा केस था आपका जो पोस्ट वाइज ग्रुप वाइज, ये दोनों केस लगे हुए थे आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर। तो देखिएगा सबसे पहले जो HSSC है उसकी तरफ से कोई भी सीनियर एडवोकेट नहीं गया। सीनियर जैसे कि बता रहे थे, तो कोई भी सीनियर एडवोकेट नहीं गया। जैसे कि नॉर्मल केसेस होते हैं HSSC के, चलते रहते हैं सुप्रीम कोर्ट में, जैसे कि पता होगा, तो वो वकील जो जाते हैं वहीं जाते हैं, जो डेली रूटीन के जो वकील होते हैं HSSC के, वहीं वकील गए हैं। कोई सीनियर एडवोकेट HSSC का सुप्रीम कोर्ट के अंदर नहीं गया। दूसरी बात करें तो वहाँ पर जो रिपीटिशन है कैंडिडेट का वो समझ में आ गया है जज साहब को, और उन्होंने फैसला सुनाया है कि आप दोबारा से हाई कोर्ट के अंदर जाइएगा, वहाँ रिव्यू दायर कीजिएगा, वहाँ क्या फैसला होता है उससे अगर आप सहमत नहीं हैं तो आप हाई सुप्रीम कोर्ट है इसके अंदर आइएगा। और वहाँ पर जो ग्रुप जेई वाली जो भर्ती है उसकी जो लिस्ट आई थी, वो लिस्ट लगाने के कारण जो ये फैसला है, सुप्रीम कोर्ट ने केस डिसमिस करने के बजाय रिव्यू लगाने की सलाह दी है कि आप रिव्यू लगाइएगा वहाँ पर डबल बेंच के अंदर, क्योंकि जैसा कि पता होगा छः तारीख को शायद केस था, उसमें केस डिसमिस हो गया था। ये CET Qualify करके क्लोज नाइन को चैलेंज किया गया था, तो वहाँ पर डिसमिस हो गया था। तो अब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि आप रिव्यू लगा दीजिएगा वहाँ पर, वहाँ पर जो फैसला होता है सहमत नहीं है तो फिर आइएगा आप हाई जो सुप्रीम कोर्ट है यहाँ पर फिर आइएगा। और सुप्रीम कोर्ट ने मान लिया है कि जो डुप्लीकेशन है कैंडिडेट का, बार बार रिपीट हो रहे हैं, पोस्ट ज़्यादा हैं, लेकिन वही कैंडिडेट हर पोस्ट के लिए जो है अप्लाई किया हुआ है, हर पोस्ट के लिए सेलेक्ट हो रहा है, तो ये बात सुप्रीम कोर्ट ने मान ली है। लेकिन उन्होंने कहा कि आप पहले रिव्यू लगा के आइएगा हाई कोर्ट के अंदर, और तभी आप आगे यहाँ पर प्रोसेस होगी। और नेक्स्ट डेट की बात करें, नेक्स्ट डेट तो नेक्स्ट डेट अब रहेगी आपकी हाई कोर्ट के अंदर। हाई कोर्ट में रिव्यू लगाया जाएगा, वो कब लगा लगता है, कह रहे हैं कि जो छप्पन सत्तावन की जो लिस्ट है, छप्पन सत्तावन जो ग्रुप है, उसकी लिस्ट आने के बाद इसको भी अटैच कर दिया जाएगा, क्योंकि जेई की लिस्ट है अभी फ़िलहाल, उसमें रिपीटेशन दिखाया गया है। अब छप्पन सत्तावन की आएगी तो वो भी साथ में अटैच कर दी जाएगी, तो कुछ मामले में थोड़ा दबाव रहेगा। और साथ ही साथ और बात बताऊं तो आपको जो हरियाणा पुलिस की भर्ती है और छप्पन सत्तावन का जो एग्ज़ाम है, इनके जो एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम तो आपके होने वाले हैं, इन पर कोई स्टे नहीं है, स्टे आपका नहीं है, सारे एग्ज़ाम होंगे।